रजनीकांत ने जीता दर्शकों का दिल, Gadar2 और omg2 की कुल कमाई के बराबर रहा Jailer का कलेक्शन। रजनीकांत का स्वैग एक बार फिर देखने को मिला है और फिल्म Jailer ने बॉक्स ऑफिस पर धमाका किया है। फिल्म के पहले दिन का कलेक्शन करीब omg2 और Gadar2 की कुल कमाई के बराबर है। रजनीकांत की फिल्म Jailer का बॉक्स ऑफिस पर जलवा देखने को मिल रहा है। भले ही Jailer को दूसरे दिन का कलेक्शन गिरा हो, लेकिन फिल्म ने पहले ही दिन सनी देओल की Gadar2 और अक्षय कुमार की omg2 की करीब करीब बराबर कमाई कर ली। इस रिपोर्ट में आपको Jailer के दूसरे दिन का आंकड़ा भी बताते हैं। फिल्म Jailer ने बॉक्स ऑफिस पर जोरदार धमाका किया है। फिल्म ने पहले दिन अड़तालीस पॉइंट पैंतीस करोड़ करोड़ रुपए का कलेक्शन किया, जो ज़बरदस्त रहा। ये कल-, ये कलेक्शन Gadar2 40 करोड़ रुपए और omg2 9.5 करोड़ रुपए के कुल कलेक्शन के करीब करीब बराबर है। वहीं दूसरे दिन ट्रेंड मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक फिल्म का कलेक्शन 27 करोड़, करोड़ रुपए रहा है। हालांकि Gadar2 और omg2 के पहले दिन और Jailer के दूसरे दिन के आंकड़े अल्टी ट्रेंड्स हैं और आधिकारिक आंकड़ों में थोड़ा बहुत फेर बदल हो सकता है। बता दें कि फिल्म Jailer में रजनीकांत के साथ ही साथ मोहनलाल, तमन्ना भाटिया, जैकी श्रॉफ, राम्या कृष्णन किशन आदि भी प्रमुख किरदारों में हैं। वहीं फिल्म का निर्देशक नेल्सन दिलीप कुमार ने किया है। दर्शकों को फिल्म में रजनीकांत का स्वैग काफ़ी पसंद आ रहा है और सोशल मीडिया पर खूब तारीफ की जा रही है। गौरतलब है कि आईएमडीबी पर 5000 वोट्स के आधार पर फिल्म की रेटिंग 8 है। एक और जहां बॉक्स ऑफिस पर Gadar2 OMG पर भारी भारी पड़ रही है, तो दूसरी ओर आईएमडीबी पर अक्षय कुमार की फिल्म ने सनी देओल की फिल्म को मात दी है। जाने दोनों फिल्मों की रेटिंग्स। सनी देओल, अमीषा पटेल और उत्कर्ष शर्मा की फिल्म Gadar2 ने बॉक्स ऑफिस पर, पर हकीकत में गदर मचा दिया है। Gadar2 अक्षय कुमार, पंकज त्रिपाठी और यामी गौतम स्टार फिल्म omg2 पर कमाई पर भारी पड़ रही है, लेकिन अक्षय की फिल्म आईएमडीबी पर बाजी मार गई है। इस रिपोर्ट में जाने Gadar2 omg2 की आईएमडीबी रेटिंग। Gadar2 ने भले ही बॉक्स ऑफिस पर पहले दिन धमाका किया हो, लेकिन आईएमडीबी पर फिल्म कुछ खास कमाल दिखाने में अभी तक सक्सेसफुल नहीं दिखी है। फिल्म Gadar2 की आईएमडीबी रेटिंग 6.8 है, जो 2400 लोगों के वोट्स के आधार पर के बाद एवरेज तय हुई है। बता दें कि फिल्म को 70.2% लोगों ने 10 रेटिंग, 5.2% लोगों ने 9 रेटिंग, 2.5% लोगों ने 8 रेटिंग, 2% लोगों ने 2 रेटिंग और चौदह परसेंट, चौदह पॉइंट नाइन परसेंट लोगों ने 1 रेटिंग दी है। याद दिला दें कि अर्ली मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक Gadar2 ने पहले दिन 40 करोड़ रुपए की कमाई की है। बात omg2 की करें तो भले ही अक्षय कुमार की ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर Gadar2 के सामने हल्की साबित हुई है, लेकिन आईएमडीबी पर फिल्म ने बाजी मारी है। omg2 की आईएमडीबी rating 8.2 है। बता दें कि 40.4 परसेंट यूजर ने फिल्म को 10 रेटिंग दी है, 34.7 परसेंट लोगों ने 9 रेटिंग दी है, 15.2 परसेंट लोगों ने 8 रेटिंग दी है, 0.7 परसेंट लोगों ने 2 रेटिंग दी है, छः परसेंट छः पॉइंट आठ परसेंट लोगों ने एक रेटिंग दी है। बता दें अर्ली मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक O M G दो ओ एम जी टू ने पहले दिन 9.5 करोड़ का कलेक्शन किया है। एक और जहां पहले दिन सनी देओल की Gadar2 ने 40 करोड़ की बम्पर ओपनिंग की है, तो दूसरी ओर अक्षय कुमार की film O M G two double digit तक ही नहीं पहुंच पाई। 22 साल बाद पर्दे पर सनी देओल एक बार फिर से तारा सिंह रोल में नजर आए। हिंदुस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया तो दर्शकों ने भी उनका भरपूर साथ दिया। फिल्म Gadar2 ने बॉक्स ऑफिस पर पहले ही दिन 40 करोड़ की बम्पर ओपनिंग की है। वहीं दूसरी ओर अक्षय कुमार, पंकज त्रिपाठी और Yami Gautam star film OMG two double digit में भी अपना खाता नहीं खोल पाई। फिल्म Gadar2 ने वाकई बॉक्स ऑफिस पर गदर मचाने का काम किया है। एडवांस बुकिंग में ही फिल्म का जलवा देखने को मिल रहा है। ऐसे में फिल्म ने धमाकेदार ओपनिंग की है। अर्ली मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म ने पहले दिन 40 करोड़ की नेट ओपनिंग की है। बता दें इस कलेक्शन के साथ Gadar2 साल 2023 की दूसरी सबसे बड़ी ओपनिंग वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई है। पहले नंबर पर सत्तावन करोड़ के साथ पठान है। फिल्म Gadar2 की टक्कर अक्षय कुमार की फिल्म omg2 से थी। यहाँ एक और जहां Gadar2 ने 40 करोड़ की ओपनिंग की तो दूसरी ओर film omg2 double digit में भी ओपनिंग नहीं कर पाई। अर्ली मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अक्षय कुमार की की फिल्म ने पहले दिन सिर्फ 9.50 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया। ये कलेक्शन रॉकी और रोनी की प्रेम कहानी से भी कम और सत्य प्रेम की कथा से ज़्यादा है। सनी देओल की फिल्म Gadar2 देखने के बाद दर्शक तो सोशल मीडिया पर अपना रिएक्शन दे ही रहे हैं। इस बीच सलमान खान ने फिल्म और सनी को लेकर एक पोस्ट किया है। सलमान खान ने सनी को पहले ही बधाई दी है। सनी देओल की फिल्म Gadar2 आज रिलीज हो गई है। इस फिल्म को देख, देखने के लिए दर्शक काफ़ी समय से एक्साइटेड थे। अब आज फिल्म रिलीज होगी तो कई दर्शक थिएटर पहुंचे। अब तक फिल्म को लेकर पॉजिटिव रिस्पांस मिल रहा है। इसी बीच सलमान खान ने इस फिल्म को लेकर एक पोस्ट किया है, अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। सलमान खान ने पहले ही दिन सनी की फिल्म को शानदार बताकर उनको बधाई दी है। सलमान खान ने Gadar2 से सनी देओल की फोटो शेयर कर, कर लिखा, ढाई किलो का हाथ 40 करोड़ की ओपनिंग के बराबर सनी पाजी ने कर दिखाया। Gadar2 की पूरी टीम को बधाई। खबर लिखते तक, खबर लिखने तक सनी देओल का अभी कोई रिएक्शन नहीं आया, लेकिन देखते हैं कि सनी इस पर क्या जवाब देते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक Gadar2 पहले दिन 40 से 43 करोड़ तक की कमाई की है। पहले दिन फिल्म को देखने लाखों की भीड़ पहुंची। दरअसल फिल्म की एडवांस बुकिंग ही लाखों में थी। वैसे तो फिल्म से पहले दिन की कमाई को लेकर अनुमान लगाया गया था कि Gadar2 पहले दिन 30 से 35 करोड़ तक की कमाई कर सकती है। वहीं ये भी वही कहा जा रहा था कि Gadar2 का अक्षय कुमार की फिल्म omg2 से क्लैश नहीं होता तो ये फिल्म पहले दिन 60 करोड़ रुपए तक कमा सकती थी।
Gadar2 के तीन दिन का कलेक्शन यानी कि शुक्रवार, शनिवार, रविवार की कमाई को लेकर अनुमान लगाया जा रहा है कि फिल्म 120 करोड़ तक कमा सकती है। वहीं पाँच दिन की कमाई 175 करोड़ के आसपास हो जाती है।